हेलो बच्चों, welcome to infinity academy. आज हम पढ़ने वाले हैं class five maths chapter three lecture number five. इस वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं प्रॉब्लम सेट टेन, जो कि बेस्ड है subtraction of five digit numbers पे। तो चलिए शुरू करते हैं प्रॉब्लम सेट टेन। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले ये फोर एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, तो एक एक करके हम ये सॉल्व करेंगे। सबसे पहले आप देखिए, हमें दिया है sixty four thousand two hundred ninety three minus twenty eight thousand five hundred and forty seven. Okay, तो सब्ट्रैक्शन करने के लिए सबसे पहले तो हम यहाँ पे ये नंबर्स लिख लेंगे, that is sixty four thousand two hundred and ninety three. Then second twenty eight thousand five hundred and forty seven. Now यहाँ पे हम परफॉर्म करेंगे सब्ट्रैक्शन। तो सब्ट्रैक्शन के लिए यहाँ पे आप देखिए थ्री माइनस सेवन, now three ये स्मॉलर नंबर है और सेवन बिगर नंबर है, तो स्मॉलर में से बिगर सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकता। ओके, तो यहाँ पे थ्री क्या करेगा, अपना नेबर जो है नाइन उससे मदद लेगा, यानी बोरो करेगा। जैसे कि हमारे पास अगर कोई चीज़ ना हो तो हम किसी से बोरो करते हैं। जैसे कभी कभार आप स्कूल में जाएंगे और आपके पास अगर पेंसिल या पेन ना हो तो आप क्या करते हो, आप अपने फ्रेंड से ले लेते हो। या फिर घर में कोई चीज़ ना हो तो हम क्या करते हैं, अपने नेबर से ले लेते हैं, तो उसे कहते हैं बोरो करना। सिमिलरली यहाँ पे थ्री में से सेवन सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकता, तो थ्री क्या करेगा, उसके नेबर नाइन से मदद लेगा, यानी बोरो करेगा। तो यहाँ पे नाइन थ्री को एक बोरो करेगा, दैट इज वन बोरो करेगा। अब देने वाला है तो उसकी जो वैल्यू होगी वो कम हो जाएगी। यहाँ पे नाइन यहाँ पे क्या कर रहा है, थ्री को वन दे रहा है, तो यहाँ पे हो जाएगा एट। और देने वाला जब भी देता है, देता है छप्पर फाड़ के, ये तो आपने सुना होगा। तो इसने एक मांगा, नाइन ने टेन दे दिए, तो यहाँ पे थ्री के हो जाएंगे थर्टीन। ओके, तो अब आप थर्टीन में से सेवन सब्ट्रैक्ट कर सकते हो। थर्टीन में से सेवन सब्ट्रैक्ट करने के बाद रिमेनिंग कितने होंगे, तो आप काउंट कीजिए, ये हो जाएंगे six. Okay, now eight minus four, तो एट माइनस फोर होंगे फोर। देन अभी यहाँ पे फिर से आप देखिए, two is a smaller number and five is bigger number, तो स्मॉलर में से बिगर सब्ट्रैक्ट नहीं होगा। अगेन टू यहाँ पे क्या करेगा, तो फोर से बोरो करेगा। ओके, नाउ फोर यहाँ पे इसे एक देगा और फोर दे रहा है तो उसकी वैल्यू घट के हो जाएगी थ्री, और यहाँ पे ये बोरो हो रहा है तो इसे कट करके यहाँ पे हम लिखेंगे twelve. Okay, now twelve minus five, तो ये हो जाएंगे सेवन।
Then again यहाँ पे आप देखिए कि three minus eight which is not possible. तो जब भी ऐसी सिचुएशन होगी तो नेबर जो भी डिजिट होगा उससे वो बोरो करेंगे, तो यहाँ पे वन बोरो होगा। नाउ जैसा हमने यहाँ पे इन नंबर्स को कट करके नेक्स्ट जो भी नंबर होगा वो लिखा था, तो यहाँ पे थ्री बोरो कर रहा है तो यहाँ पे हो जाएंगे थर्टीन, ओके, और सिक्स का हो जाएगा फाइव, ओके। नाउ थर्टीन माइनस एट, तो थर्टीन माइनस एट होंगे फाइव और यहाँ पे फाइव माइनस टू हो जाएंगे थ्री। तो ये हो गया हमारा final answer, that is thirty five thousand seven hundred and forty six. तो इसे हम यहाँ पे लिखेंगे thirty five thousand seven hundred and forty six. Okay, now second question. Second question में हमें दिया है thirty seven thousand and fifty eight, then twenty three thousand four hundred and sixty nine. Okay, now eight minus nine, तो एट माइनस नाइन तो नहीं हो सकते बिकॉज एट इज स्मॉलर। तो एट क्या करेगा, अपने नेबर फाइव से बोरो करेगा, फाइव इसे बोरो करेगा यानी एक देगा, तो फाइव के हो जाएंगे फोर। और यहाँ पे एट ने एक बोरो करने के लिए कहा था लेकिन फाइव ने उसे टेन दे दिए, तो एट के हो जाएंगे eighteen. Okay, now eighteen minus nine, तो ये हो गए नाइन। नाउ फोर माइनस सिक्स, तो फोर स्मॉलर नंबर है, अगेन यहाँ पे सब्ट्रैक्शन पॉसिबल नहीं होगा, तो फोर क्या करेगा, अपने नेबर से बोरो करेगा। नाउ यहाँ पे आप देखिए कि जीरो है, ओके, अभी जीरो मीन्स नो वैल्यू, जीरो के पास तो कुछ नहीं होता, तो वो किसी को क्या देगा देन, लेकिन जीरो क्या कहेगा, मैं तुम्हें कुछ नहीं दे सकता, लेकिन वो अपने नेबर से मदद लेगा। ओके, तो यहाँ पे देखिए आप जीरो क्या करेगा, अगेन सेवन से बोरो करेगा, तो सेवन यहाँ पे एक देगा और इसके हो जाएंगे सिक्स। ओके, जीरो ने सेवन से बोरो किया, लेकिन सेवन जब वन देगा तो एक्चुअली यहाँ पे हो जाएंगे ये टेन। ओके, नाउ ये टेन इस फोर को वन दे सकते हैं, तो यहाँ पे ये टेन के हो जाएंगे नाइन और यहाँ पे फोर के हो जाएंगे फोर्टीन। नाउ फोर्टीन माइनस सिक्स हो जाएंगे eight, then nine minus four five, six minus three three and three minus two one. Okay, तो ये हो गया हमारा फाइनल आंसर। तो यहाँ पे हम लिखेंगे thirteen thousand five hundred and eighty nine. Okay, now next third question, seventy one thousand five hundred and forty, सेकेंड हमें दिया है 58,628, तो ये नंबर हम रिवर्स ऑर्डर में लिखेंगे। दैट इज यहाँ पे सबसे पहले लिखना है 8, then 2, 6, 8 and 5। Okay, तो यहाँ पे आप एक चीज ऑब्जर्व कीजिए कि मैंने हर एक डिजिट के नीचे बराबर से डिजिट्स लिखे हुए हैं। आपको भी जब भी आप एग्जाम में लिखते हो या फिर टेक्स्ट बुक से आपके नोटबुक में कॉपी करते हो या फिर ब्लैक बोर्ड से आप अपने नोटबुक में कॉपी करते हो तो प्रॉपर आपको डिजिट्स के नीचे डिजिट्स लिखने हैं। अगर आप इनकी पोजीशन चेंज कर देते हो तो आपका आंसर रॉन्ग होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ओके, और वैसे ही सब्ट्रैक्शन के क्वेश्चन में आप ऊपर बोरो जो हम करते हैं उन्हें लिखने के लिए भी थोड़ी स्पेस छोड़ दीजिए। ओके, सो दैट आप यहाँ पे बोरो लिख सकते हो। ओके, तो चलिए ये सॉल्व करते हैं। नाउ जीरो माइनस एट, तो ये पॉसिबल नहीं है, ऑलरेडी हमने देखा। तो जीरो क्या करेगा, फोर से बोरो करेगा। तो यहाँ पे फोर क्या करेगा, एक देगा जीरो को। ओके, और फोर यहाँ पे हो जाएगा थ्री। तो जब भी हम ऐसा बोरो करते हैं तो यहाँ पे हम वन लिख लेंगे और ये जो डिजिट होगा उसे कैंसिल करके हम यहाँ पे लिख लेंगे, तो ये जीरो हो जाएगा टेन। नाउ टेन माइनस एट, तो ये हो जाएंगे टू, देन थ्री अपॉन टू। और आप एक बात ये भी ध्यान में रखिए कि जब भी हम कैंसिल करके यानी जब भी हम बोरो करते हैं तो जो यहाँ पे न्यू डिजिट्स होंगे उन्हें ही हमें सब्ट्रैक्शन करने के लिए यूज करना है। नाउ यहाँ पे हम थ्री माइनस टू ही करेंगे। ओके, नाउ फोर माइनस टू हम नहीं करेंगे, तो थ्री माइनस टू हो जाएगा वन, देन फाइव माइनस सिक्स, तो अगेन ये स्मॉलर नंबर है तो फाइव वन से बोरो करेगा। नाउ यहाँ पे वन जो है वो एक यहाँ पे फाइव को देगा, तो ये हो जाएंगे फिफ्टीन। मैंने अभी आपको बताया कि यहाँ पे बोरो करने के बाद जो भी डिजिट होगा वो हम यहाँ पे एज इट इज लिख लेंगे। और यहाँ पे एक था, उसने ऑलरेडी एक दे दिया, तो यहाँ पे ये हो जाएंगे जीरो। ओके, फिफ्टीन माइनस सिक्स तो ये होगा नाइन। नाउ जीरो माइनस एट, तो ये पॉसिबल नहीं है, जीरो स्मॉलर नंबर है। तो अब जीरो क्या करेगा, सेवन से बोरो करेगा। अगेन यहाँ पे सेवन क्या होगा, बोरो करते वक्त यहाँ पे हम जीरो को कैंसिल करके ये जो एक हमने बोरो किया है तो ये हो जाएगा टेन। ओके, जो भी डिजिट हम कैंसिल करते हैं वो यहाँ पे वन के नेक्स्ट हम लिख लेंगे। और सेवन ने यहाँ पे एक जीरो को दिया हुआ है तो ये कम होके हो जाएंगे six. Okay, now ten minus eight तो ये हो जाएंगे two, six minus five is one. Okay, तो ये हो गया हमारा final answer, that is twelve thousand nine hundred and twelve. Okay, Now last fourth question, तो यहाँ पे हम लिखेंगे fifty thousand four hundred and thirty two और जो सेकेंड नंबर है वो हम रिवर्स ऑर्डर में लिखेंगे, तो यहाँ टू के नीचे होगा seven, then four, six, eight and four. Okay, now two minus seven, तो अगेन यहाँ पे पॉसिबल नहीं होगा तो हम यहाँ पे बोरो करेंगे। नाउ थ्री का हो जाएगा टू और वन यहाँ पे बोरो किया है तो अब ये टू को हम कैंसिल करके यहाँ वन के आगे लिख लेंगे टू, तो ये टू के हो जाएंगे twelve, that is twelve minus seven यहाँ पे होगा five. Now two minus four, again two is a smaller number, तो यहाँ पे टू फोर से बोरो करेगा। ओके, तो फोर जब भी देगा वन तो यहाँ पे फोर का हो जाएगा थ्री, और जब यहाँ पे हम बोरो कर रहे हैं वन तो ये टू को हम यहाँ पे लिखेंगे twelve. Okay, twelve minus four तो ये हो जाएंगे eight. Now again three minus six ये पॉसिबल नहीं है, लेकिन नेक्स्ट जो नेबरिंग डिजिट है दैट इज जीरो, तो जीरो के पास भी कोई वैल्यू नहीं होती है देने के लिए, बट जीरो अपने नेबर फाइव से बोरो करेगा। ओके, तो यहाँ पे सबसे पहले आप देखिए कि फाइव जब वन जीरो को देगा तो यहाँ पे वन बोरो किया जीरो ने तो ये हो जाएंगे टेन और फाइव का हो जाएगा फोर। ओके, नाउ थ्री यहाँ से बोरो कर सकता है, तो यहाँ पे ये टेन के हो जाएंगे नाइन, और जब यहाँ पे बोरो करेगा थ्री तो बोरो करते वक्त हम यहाँ पे लिखेंगे वन और ये थ्री को कैंसिल करके हो जाएगा थर्टीन, तो थर्टीन माइनस सिक्स तो यहाँ पे हम लिखेंगे अब सेवन। नाउ नाइन माइनस एट, मैंने प्रीवियस क्वेश्चन में भी आपको बोला कि जब भी हम बोरो करते हैं जो भी डिजिट होगा उससे ही हमें यूज करना है फॉर सब्ट्रैक्शन, तो यहाँ पे नाइन है तो नाइन माइनस एट ये हो जाएगा one. Now four minus four that is zero. Okay, तो ये हो गया हमारा final answer that is one thousand seven hundred and eighty five. Okay, तो ये हो गया हमारा प्रॉब्लम सेट टेन, जिसमें हमने subtraction of five digit numbers कैसे होती है वो पढ़ा। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको subtraction of six digit and seven digit numbers कैसे परफॉर्म करते हैं ये पढ़ाऊंगा, जिसका लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ओके, तो आई होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। इसी तरह के और वीडियोस के लिए भी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.